के लिए उन्होंने सुचना दिये वो पैदल आएंगे अभी बैठ जाएए मैं उत्री भाग के संतों से निवेदन करता हूं बैठ जाएए बैठ जाएए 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 मारनी ये प्रदार मंत्री जी फुर्वी द्वार से पैदर अगवान का एक छत्र मेकर उपर चड़ रहे है प्रवेश करेंगे शिंग द्वार से प्रवेश हो गया नित्यमंडप में प्रवेश कर गए रंगमंडप में प्रवेश हो गया अब वह पूर मंदप में प्रवेश करने वाले हैं वही पर सब रस्टीगर्ण रस्ट्री एश्ट्री एश्वेश प्रवेश करेंगे प्रवेश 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 करेंगे मिर्ट गुपालदाज जी महाराज उपस्थित है तेशाव पारशनन जी वासुदेवनन सरसोती जी महाराज यूग पुरुष परमानन जी महाराज अन्य सभी ट्रस्टीगर्ण वहीं पर उपस्थित है बारा बत्तर साथ मिनट हो गया है गर्व ग्रह में प्रवेश हो चुका है चादी के छत्रवाव के हाथ में लिए गोविन देगिरिगी शीराम के उस गर्व ग्रिती ओर पढ़ारते हुए एक-एक कदम बढ़ाते हुए अनेक मंडपों को पार करते हुए पांच मंडपों को प्रार करते हुए उस अद्वुठ्षन के साक्षी होने जा रहे हैं जो विश्य में एक इतिहास रचेगा शी अयोध्या राम जोकि वैकुंट का हिर्दय कहा जाता है आज अत्यंत प्रफुलित है आज उल्लास चारो ओर आज आनंद चारो ओर क्यों नहों भगवान शीराम पधारे हैं भगवान शीराम प्राण प्रतिश्चित होने जा रहे हैं चेतना का संचार होने जा रहा है भगवान शीराम की उस मूर्दी में जो इस वक्त थोड़ी ही रामलला विराजमान भी अपने स्वरूप में स्वर्ण सिंगासन पर भक्तों को दर्शन देंगे वो दिव्वे दर्शन जिसके लिए सभी की आँखें तरस रही थी दिव्वे छण योगांतकारी छण प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुच चुके हैं गर्वग्री में प्राण प्रतिष्ठा होनी है भगवान श्रीराम के बालमूर्थ के बाल विग्रह की इन छणों को अगर देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी समूची सनातन संस्कृति के बिंब के रूप में करतब्य परायन स्वरूप में धर्म परायन स्वरूप में एक कि आज दिन को पुरी दुनिया साक्षी हो रही है और अगर देखें तो लिश्चित तौर्स इस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिये आता है सत्य सनातन शाश्वत का वह वेग लिये आता है माथे पर अपने त्रिपुंड सज कर जगत गुरु भारत का संदेश लिये आता है और वह संदेश है वसुधेव कुटुम्बकम का वह संदेश है सर्वे भवन्त सुखिना का वह संदेश है क्रवन्तो विश्वमार्यम का वह संदेश है वयम राष्टे जाग्रेयाम पुरोहिता का यानि कि हम राष्ट में ज व्यमंदिर में प्राण प्रतिष्था के लिए प्रधान मंत्री संकल्प ले रहे हैं यह संकल्प है उन हुतात्माओं के लिए यह संकल्प है उन बलिदानियों के लिए यह संकल्प है उन राम भक्तों के लिए यह संकल्प है भारत भारतियों के लिए यह संकल्प है सानातन स अजय, ईस तरह से आप यह अध्वु दिष्ज देख रहे हैं, सुनील शास्त्री जी इस चक्रान्पतिश्ठा के लिए और प्रणानमंत्री एक तरह से पन्म-पतिश्ठा के संकल्प के बाद जो छे ग्रिहस्त हैं वो इस पन्म-पतिश्ठा के खारक्रम को अपनी ओर से जिनोंने लगातार तपस्या किया है, भूमी पर शयन किया है, बिना कोई अंड ग्रहन किये, लगातार जबसे उन्होंने प्रानपतिष्ठा का सनकल्प लिया है, तब से वो छेव के छेव परिवार तपस्या कर रहे हैं, आप सभी जानते हैं, कि इस वक्त आचारे इस वक्त आपको दर्शन दे रहे हैं, वो काशी से पधा रहे हैं, वही काशी जो भगवान राम के सखा हैं, वही काशी जहां पर भगवान शिव, भगवान राम के स्वामी की रूप में विरास्ते हैं, वो जगत कुरू हैं, इसलिए काशी भी मगन है, क्योंकि काश सही जोतिशी गडेश्वर द्राविड ने इस पवित्र मुहूर्त को निकाला है जिनों ने जो भूमी पूजन का भी जो जोतिशाचारे का महत बताते हुए दिखाला था और इस वक्त आप देखिए कि गर्वग्रे में बहुत ही विशिष्ट महमान प्रधान मंत्री के साथ इस वक्त RSS के प्रमुख मोहन भागवत जी भी पधार चुके हैं इस प्राणप्रतिष्ठा समारों में अनंत अनंत कोटी आत्माओं की भावनाओं को अपने हाथों में लिए करबद्ध प्रार्थना भगवान श्री राम से भगवान श्रीव की धरती से पधारे आचारिय की उपस्तिति में बहुत दिव्यक्षण वर्तमान में कहा जाए तो भगवान श्रीव सबसे अत्तिक प्रसंद क्योंकि स्वामी सखा और मित्र ये तीनों ही संबन्द भगवान श्रीव का भगवान श्री राम से आधे अद्भुक्षण आपके समक्ष अद्भुत छण यो वट बदली अंगणाईली सोया हिंदुस्तान उठा है यह संकल्प के सिध्ध होने का दिन है यह हमारे पुर्खों से किये गए वादों का पूर्ण होने का दिन है यह विधाता से दिये गए वचन को पूर्ण करने का दिन है यह उस शपत के पूरा होने का दिन है जब कहा जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता हैं हर हर्दय की धड़कन रामायड पगपग पर बनी पुनीता है यदि राम नहीं है श्वासों में तो प्राणों का घट रीता है नरनाहर श्री पुर्शोत्म का हम मंदिर भव्य बनाएंगे सौगंध राम की खाते है हम मंदिर भग्वे बनाएंगे और आज सौगंध के पूरा होने का दिन है आज विधाता से दी गई शपत का पूरा होने का दिन है आज सदियों की आकांच्छा का पूरा होने का दिन है आज हर्ष का दिन है आज उतकर्ष का दिन है आज अर्चन का दिन है वंदन का दिन है अ तरपन का दिन है तरपन का दिन है पुर्खों के अभिलाशा के साच्छात होने का दिन है आज सकल मनोरत पूरा होने का दिन है अजय जिस तरह से आपने पुर्खों के याद दिलाई तो यह जो पौश मास अश्विनी और बहुत ही पवित्र माना जाता है सभी पूर्खों के लिए हम तरपन करते हैं इस पवित्रमास में और आज द्वादशी की तिथी है द्वादशी की तिथी याने भगवान कूर्म के अतार की तिथी वही भगवान कूर्म जिनों ने स्रिष्टी के प्रारम में समुद्र मंधन के लिए आधार दिया उस मंदरा चल परव्यक को जहां से मतने के बाद अनेक रत्न पैदा हुए जो आज भी श्रिष्टी की प्रकृती की इस ब्रह्मांड की स्यवा में लगे हुए हैं मा लक्ष्मी का प्रादुर्भा हुआ उन्हीं रत्नों में सबसे पहले विश्ट निकला जिसको भगवान शिव ने आज भी धारन किये हुए अपने निलकंट स्वरूप के रूप में सभी भक्तों को दर्शन देते हैं वहीं से अम्रित भी निकला आज वही अम्रित निकलेगा भगवान शिराम के प्रतिष्ठा के बाद आज कुर्मा वतार के इस पवित्रितित पर जिस वक्त आज संकल्प ले रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी संपूर्ण राष्ट की तरफ से संपूर्ण विश्व की तरफ से भगवान शिराम की प्रतिमूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा के स्वरूप के रूप में आज मगन है हनुमान जो कि महाराजा धिराज है आज सबसे ज्यादा प् यह आचारे मंत्रों 4 के बीच में संकल्प करा रहे हैं सपश्ट तोर पर आप देखेंगे यह जो आहवान किया जा रहा है जब रगुपति रागह राजाराम पतित पावन सीता राम और आज भगवान रागहों के रूप में पधारने वाले हैं वो न रगुपति हैं वो न र भगवान शीराम अपने पांच वर्ष के उस अद्भुत अच्छवी का दर्शन देंगे और साती साथ पुरानी जो विग्रह है उसके उसके समक्ष जो संपूर्ण जो मानवता है उस वक्त नत्मस्तक होगी आप देख रहा है गर्वग्र पवित्र गर्वग्र जिसका निर संपन्न हो चुका है और यह अद्भुक्षन जब प्रधान मंत्री इस वक्त श्रीराम लला के सामने पहुचने ही वाले हैं और बहुत ही पवित्र दिन आज का और द्वादर्शी का दिन कल तो पूरी अयोध्या ने एकादशी की लेकिन ग्यारह दिनों से अपने व्रत के जरिये एक तपस्वी की भाती प्रधान मंत्री मोदी ठीक उसी तरह से जैसे भग्वान श्रीराम ने राजा भुशेक से पहले भूमी पर शयन किया भग्वान श्रीराम ने राजा भुशेक से पहले जैसे अन्नजल का त्याग किया महर्श वसिष्ट के कहने पर होने ने सा गट वद दियो का सारी